दोस्तों आज की वीडियो में हम बिजनेस के रियल वाउचर को देखकर अच्छी तरीके से पहचान करके उसकी Journal Entry बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि जब हमें कोई पर्टिकुलर इस टाइप की अगर कोई लाइन लिखी हुई अगर हमें मिलती है, जैसा कि goods purchase from Ram traders या फिर goods sale to Ram traders, अगर इन लिखी हुई लाइन की अगर हमें कोई Journal Entry बनाने के लिए बोला जाए तो हम एक मिनट में इसकी Journal Entry बना देते हैं, goods purchase account debit to Ram traders. अगर हम सेकंड लाइन की बात करें तो Ram traders account debit to good sale, यानी कि लिखी हुई लाइन की तो एंट्री हम बना देते हैं। लेकिन प्रॉब्लम हमें तब आती है जब हम लिखी हुई लाइन का अगर ओरिजिनल वाउचर इस टाइप का वाउचर हमें दे दिया जाए और बाद में बोला जाए भी आप इस वाउचर को देखकर Journal Entry बनाइए, कितने लेजर इसमें से बनेंगे और इसका प्रैक्टिकल तरीका क्या है Journal Entry बनाने का, तो यहाँ पर आके कंफ्यूजन पैदा हो जाती है नए अकाउंट्स के स्टूडेंट के दिमाग में। तो दोस्तों जब भी हम कोई अकाउंट्स के जॉब के इंटरव्यू में जाते हैं तो वहां पर आपको कोई लाइन लिखी हुई नहीं बल्कि इस टाइप के वाउचर को देख के आपको ये बात बोली जाएगी कि आप हमें इस वाउचर को देख के इसकी Journal Entry बना के दिखाओ। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम ये सारी बातें प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं कि अगर हमें इस प्रकार का वाउचर दिया जाए और उसकी Journal Entry बनाने के लिए बोला जाए तो किस प्रकार बनाएंगे। हम दोनों एंगल से देखेंगे भी अगर हम जैसे कि हमने ये श्याम श्री श्याम ट्रेडर्स का इनवॉइस है, अगर हम ये श्री श्याम ट्रेडर्स की एंगल से देखा जाए तो इसकी Journal Entry क्या बनेगी, या फिर अगर इसका स्मार्ट इंटरप्राइजेज के व्यू से अगर देखेंगे यानी कि इसकी बुक्स की तरफ से इसकी Journal Entry क्या बनेगी। तो दोस्तों ये आज का वीडियो बहुत ही प्रैक्टिकली रहने वाला है और यही आपको अकाउंट सीखने की शुरुआत यहीं से आपकी होती है, ना कि कोई स्टार्टिंग में आपको टैली वीजी या कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखने से। तो दोस्तों अगर आप भी अपना अकाउंट्स में नॉलेज और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहते हो तो आज की वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आप अपने उन दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जो आपके दोस्त अकाउंट्स का कंप्लीट कोर्स सीखना चाहते हैं। तो दोस्तों वीडियो आज की कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी टाइप की अकाउंट से रिलेटेड और भी वीडियो लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हम शुरुआत करेंगे books of Shri Shyam traders की तरफ से। ये इनवॉइस हमारे सामने है, यानी कि एक ये वाउचर है, ये परचेज वाउचर भी हो सकता है, ये आपके सामने सेल वाउचर भी हो सकता है। अब अगर बात करें भी हम हमारे को ये बात बोली जाए भी हमारी जो कंपनी है यानी कि हमारी जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो श्री श्याम ट्रेडर्स की है, तो श्री श्याम ट्रेडर्स की बुक्स की तरफ से इस वाउचर की एंट्री क्या बनने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस वाउचर की कहानी को समझने, कोई भी जल्दबाजी करने से पहले। तो एक बात हमें पता होना चाहिए भी जो भी सेलर होता है उसका नाम हमेशा उसके इनवॉइस के हेडिंग पर होता है, और जो परचेजर होता है यानी कि जो उसका कस्टमर होता है उसका नाम कस्टमर में, बायर्स नेम में या पार्टी नेम में होता है। तो अगर हम बात करें श्री श्याम ट्रेडर्स की तरफ से, तो अब इसका मतलब ये श्री श्याम ट्रेडर्स ने स्मार्ट एंटरप्राइजेज को ये जो सामान है ये सेल किया है। तो अब श्री श्याम ट्रेडर्स की तरफ से ये सेल वाउचर बन गया। अब सेल वाउचर की एंट्री हमें तैयार करनी है। अब यानी कि श्री श्याम ट्रेडर्स ने स्मार्ट एंटरप्राइजेज को अड़तालीस हजार दो सौ रुपये का ये टोटल सामान बेचा है, इसमें जीएसटी इंक्लूड है। तो इसकी हमें Journal Entry तैयार करनी है। तो सबसे पहले हम डेट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, डेट एक जून 2021। तो एक जून 2021 डेट कुछ भी हो सकती है। अब उसके बाद में अब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए भी सेल वाउचर की कंडीशन में हम कस्टमर को डेबिट करते हैं। अब कस्टमर कौन हो गया? श्री श्याम ट्रेडर्स की तरफ से स्मार्ट एंटरप्राइजेस। और कितने रुपए से डेबिट करना है, जो इनवॉइस की नेट अमाउंट होती है आफ्टर जीएसटी सब कुछ खर्चे लगाने के बाद में, लेस करने के बाद में, डिस्काउंट देने या लेने के बाद में जो नेट अमाउंट बचती है वो डेबिट करी जाती है। जैसे कि इसमें जो नेट अमाउंट है वो अड़तालीस हजार दो सौ रुपये की है। तो हम इसमें जो डेबिट अमाउंट है वो यहाँ पर सबसे पहले हम डेबिट करेंगे स्मार्ट एंटरप्राइजेज को। तो हम स्मार्ट एंटरप्राइजेस को डेबिट करेंगे, हम इसको लेफ्ट साइड से लेंगे और डेबिट के अमाउंट में हम लिखेंगे अड़तालीस हजार दो सौ और इसको भी हम यहाँ से नंबर में कर लेंगे। अब स्मार्ट एंटरप्राइजेस को तो हमने डेबिट कर दिया क्योंकि श्री श्याम ट्रेडर्स ने स्मार्ट एंटरप्राइजेस से पैसा लेना है। अब हम क्रेडिट करेंगे सेल को। अब सेल को अगर हम क्रेडिट करेंगे तो आपने जनरल बुक्स में या इलेवेंथ की या ट्वेल्थ की बुक्स में हम देखा होगा भी एक इसकी सिंपल एंट्री अगर बनाए तो smart enterprises account debit to good sale. अब ये केवल हमें गुड सेल नहीं लिखना, अब ये सेल भी हमारी अलग अलग टाइप की है। इसमें हमने गुड्स जीएसटी बारह परसेंट वाला भी सामान सेल किया हुआ है, अठारह परसेंट का भी है और अट्ठाईस परसेंट का भी है। इसमें हमने सीजीएसटी टैक्स भी चार्ज किया हुआ है, एसजीएसटी टैक्स भी चार्ज किया हुआ है। तो कुल मिला के हमें पांच लेजर ये भी तैयार करने पड़ेंगे सेल और टैक्स के समेत में। तो सबसे पहले हमारे पास जो सेल है वो बारह परसेंट की है। तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे इसकी जो वर्डिंग है वो टू कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी बारह परसेंट सेल, ये वर्ड हम लिखेंगे। अब जो सेल की अमाउंट है जीएसटी बारह परसेंट की वो हम टैक्सेबल वैल्यू होती है वो लिखते हैं, जैसे कि तेरह हजार पाँच सौ इकहत्तर रुपये और तिरालीस पैसे, तेरह हजार पाँच सौ इकहत्तर रुपये और फोर्टी थ्री पैसा। और उसके बाद में जीएसटी अठारह परसेंट का भी है, तो इसके अंदर हम जीएसटी 18% का भी लेजर हमें क्रिएट करना पड़ेगा और 18% की जो सेल की जो वैल्यू है वो है बाईस हज़ार तैंतीस रुपये और नब्बे पैसे। तो बाईस हज़ार तैंतीस रुपये और नब्बे पैसे। और उसके बाद जीएसटी 28% की भी सेल है, तो हम 28% सेल का भी हमें लेजर क्रिएट करना पड़ेगा और 28% सेल की जो वैल्यू है वो है पाँच हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये और पिचहत्तर पैसे। अब ये तो हमारी थी ट्रेडिंग की जो सेल है। अब उसके बाद टैक्स भी चार्ज किया हुआ है, तो उसके बाद में हम to CGST output tax और जो टैक्स की वैल्यू है वो तीन हज़ार पाँच सौ बासठ रुपये और छियानवे पैसे, यानी कि पैंतीस सौ बासठ रुपये और छियानवे पैसे। और अब यहाँ पर रहेगा टू हमारा S G S T output tax और इसकी वैल्यू भी सेम पैंतीस सौ बासठ रुपये और नाइन्टी सिक्स पैसा है। अगर अब हम दोनों साइड का अगर हम टोटल करेंगे, जैसे कि हम यहाँ पर इसका टोटल करेंगे और इसकी वैल्यू का भी हम यहाँ पर टोटल करेंगे, तो आप यहाँ पर देख रहे हो इन दोनों साइडों का जो दोनों पक्ष का जो टोटल है वो बिल्कुल आपके इक्वल रहेगा। यानी कि हमने Journal Entry को सबसे पहले हम देख लेते हैं भी स्मार्ट इंटरप्राइजेस को हमने डेबिट किया है। अगर हम बात करें बुक्स ऑफ श्री श्याम ट्रेडर्स की, हम बुक्स की बात कर रहे हैं तो अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये से हमने डेबिट किया है और उसके बाद में जो सेल थी इन सेल की अमाउंट को भी हमने क्रेडिट किया है और जो टैक्स है सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स उनको भी क्रेडिट किया है। अगर हम इन पांच लेजर का टोटल करेंगे तो जो नेट अमाउंट है उसके साथ ये मैच हो जाएगी, यानी कि अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये इनका टोटल इक्वल आएगा। अब ये अब तो बात थी श्री श्याम ट्रेडर्स की बुक्स की तरफ से। और अब हमें यह बात बोली जाए भी अब आपकी जो बुक्स है वो स्मार्ट इंटरप्राइजेज है। अगर हम स्मार्ट इंटरप्राइजेज की व्यू से अगर इस इनवॉइस को देखें तो अब यानी कि ये अब हमारा ये परचेज वाउचर बन गया है और हमने श्री श्याम ट्रेडर से ये गुड्स को परचेज किया है, तो अब ये हमारी परचेज होगी। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, अगर हम बुक्स ऑफ स्मार्ट इंटरप्राइजेज की तरफ से इसका व्यू देखेंगे, इस एंगल से हम देखेंगे तो सबसे पहले हम डेट लगाएंगे यहाँ पे एक छः दो हज़ार इक्कीस और अब हम परचेज हमने किया है तो परचेज की कंडीशन में क्या होता है, पार्टी हमेशा क्रेडिट होती है और जो हमारे पास गुड्स आए हैं वो हमेशा डेबिट होती है। भी सीधा सा रूल होता है जो हमारे गोल्डन रूल्स होते हैं भी बिजनेस के अंदर हमारी दुकान में अगर पैसा और सामान आ रहा है तो डेबिट होता है, पैसा या सामान अगर बिजनेस से जा रहा है, हमारी दुकान से जा रहा है तो क्रेडिट होता है। तो अगर हमने परचेज किया है तो सामान हमारे पास आया है, आने वाली चीज को हम डेबिट करते हैं। तो अब हमें परचेज के लेजर तैयार करने पड़ेंगे स्मार्ट इंटरप्राइजेस की बुक्स पे। तो हम सबसे पहले हम लेजर यहाँ पर तैयार करेंगे कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी बारह परसेंट Purchase, इसको हमने यहाँ पे परचेज हमने किया है। सबसे पहले हम इसका साइड है जो लेफ्ट साइड में क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर इसको भी हम नंबर पे कर लेते हैं। और जो परचेज की यहाँ पर अब जो वैल्यू रहेगी बारह परसेंट की, वो रहेगी तेरह हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये और तिरालीस पैसे, सेम यानी कि उसका अपोजिट हो जाएगा। इसी तरीके से जीएसटी अठारह परसेंट का भी सामान हमने परचेज किया हुआ है, तो जीएसटी अठारह परसेंट का भी लेजर हमें बनाना पड़ेगा और इसकी बाईस हज़ार तैंतीस रुपये और नब्बे पैसे। और हमारे पास अट्ठाईस परसेंट का भी है कुछ हमने परचेज किया है इस इनवॉइस में, तो उसकी जो वैल्यू है वो हम लिखेंगे पाँच हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये पचहत्तर पैसे, चौपन सौ अड़सठ रुपये पचहत्तर पैसे। और अब हमें टैक्स भी लगा हुआ है, सी जी एस टी टैक्स और एस जी एस टी टैक्स, तो हम यहाँ पर सी जी एस टी, अब ये हमारे लिए इनपुट टैक्स बन चुके हैं क्योंकि हमने गुड्स को परचेज किए पैंतीस सौ बासठ रुपये और नाइन्टी सिक्स पैसे। और इस तरीके से ये S G S T tax का भी, S G S T input tax, ये भी पैंतीस सौ बासठ रुपये और नाइन्टी सिक्स पैसा। इसको हम करेंगे राइट साइड में। और अब उसके बाद में हमने जो परचेज किससे किए, श्री श्याम ट्रेडर से। अब हम यहाँ पर करेंगे टू श्री श्याम ट्रेडर्स। अब इसकी जो वैल्यू है वो हम नेट वैल्यू, जितना पैसा हमने देना है अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये देना है, तो हम अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये से क्रेडिट करेंगे। अगर हम इन दोनों साइडों का अगर अब हम टोटल लगाएंगे यहाँ पर, और अड़तालीस हज़ार दो सौ और इस साइड का भी आपको अड़तालीस हज़ार दो सौ का टोटल देखने को मिलेगा। और यहाँ पर हम इसका नरेशन तैयार कर देंगे भी goods purchase with invoice number, invoice का जो नंबर है ये हमें यहाँ से देखने को मिलेगा, इनवॉइस नंबर पैंसठ सौ चौपन सिक्स फाइव फाइव फोर। और इसमें इसका जो नरेशन बनेगा वो भी goods sale with invoice number, invoice का नंबर सिक्स फाइव फाइव फोर। तो इस तरीके से हमने परचेज के एंगल से और इसकी वाउचर को सेल एंगल से दोनों तरीके से हमने इसकी Journal Entry बनाई है। तो हम एक बार इसकी स्मार्ट इंटरप्राइजेस की इसको भी हम व्यू करते हैं जूम करके। तो हमने जो एंट्री बनाई है, हम स्मार्ट इंटरप्राइजेस की बुक्स की तरफ से ये परचेज हुआ है, तो हमने परचेज के लेजर को डेबिट किया है और उसके बाद में जो टैक्स लग के आया हुआ है टैक्स भी हमारा डेबिट होगा क्योंकि ये इनपुट टैक्स बन चुका है हमारे लिए, और ये श्री श्याम ट्रेडर्स को हमने क्रेडिट कर दिया। अब यानी कि स्मार्ट इंटरप्राइजेस के बुक्स में श्री श्याम ट्रेडर्स के ये इतने रुपए क्रेडिट हो जाएंगे, यानी कि स्मार्ट इंटरप्राइजेस ने श्री श्याम ट्रेडर्स को अड़तालीस हजार दो सौ रुपये अभी देने हैं। अगर हम बात करें बुक्स ऑफ श्री श्याम ट्रेडर्स की, तो श्री श्याम ट्रेडर्स ने स्मार्ट इंटरप्राइजेज को अड़तालीस हजार दो सौ रुपये से डेबिट किया हुआ है। इसका मतलब कि श्री श्याम ट्रेडर्स वाले ने स्मार्ट इंटरप्राइजेज से अड़तालीस हजार दो सौ रुपये लेने हैं। तो दोस्तों ये थी आज की परचेज और सेल एंगल से Journal Entry. वीडियो आपको कैसे लगी ये कमेंट करके हमें जरूर बताना। वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक दे के भी जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।